Hello and welcome to my YouTube channel Universal Learning Hub. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं awards and honours of 2021 और ये जो है इसका पार्ट सेकंड होगा और इसका पार्ट फर्स्ट जो है ऑलरेडी अपलोडेड है मेरी यूट्यूब चैनल पे। जी हाँ, इसमें जो है हम in this form of objectives in questions को डिस्कस कर रहे हैं और हमने ऑलरेडी जो है 40 क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। तो आज हम उससे आगे के क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को कंप्लीट देखिए और सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपके लिए हेल्पफुल रहने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है आज इस वीडियो में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है Who will be honored with the prestigious C.K. Prahalad Award 2021 for Global Business Sustainability Leadership? यानी जो Global Business Sustainability Leadership के लिए किसको मिला है C.K. Prahalad Award 2021? तो इसका सही आंसर जो है वो है ऑप्शन ए यानी सत्या नडेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है Who has been honored with the Lal Bahadur Shastri National Award 2021? जी हाँ, जो लाल बहादुर शास्त्री नेशनल अवार्ड 2021 है वो किसको मिला है? तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी doctor Randeep Guleria. Next question है वो है Who has won the 45th Vayalar Ramavarma Memorial Literary Award? जी हाँ, वाला जो Vayalar Rama Varma memorial literary award है फिफ्टी फिफ्थ एडिशन था इसका, तो ये इस साल किसको मिला? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी यानी बेन्यामिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है Who has been honoured with Aryabhatta Award 2021? यानी आर्यभट्टा अवार्ड 2021 वो किसको दिया गया? तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी सतीश रेड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है Who has been selected for the Satyajit Ray Award for his contribution to Indian cinema? जी हाँ, सत्यजीत रॉय अवार्ड जो है वो किसको मिला है और ये अवार्ड जो है ये जो है दिया जाता है जो इंडिया के सिनेमा में कंट्रीब्यूशन है उसके लिए। तो ये अवार्ड जो मिला है इस साल वो मिला है ऑप्शन डी है इसका सही आंसर यानी बी गोपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है Which two scientists has been awarded the Nobel Peace Prize 2021? जी हाँ, जो नोबेल प्राइज़ दिए जाते हैं तो जो पीस प्राइज़ है वो किन दो साइंटिस्ट को जो है वो मिला है? आपको बता दें जो मारिया रिस्सा है और डिमिट्री मोराटो है, इन दोनों को जो है ये अवार्ड मिला है इस साल। तो इसका आंसर जो बनेगा वो बनेगा ऑप्शन सी यानी बोथ सूटेबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है Who has been awarded the Nobel Prize in the field of literature in 2021? जी हाँ, जो लिटरेचर है उसमें किसको नोबेल प्राइज़ दिया गया 2021 में? तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी अब्दुल रजाक गुरना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which two scientists have been awarded the Nobel Prize in chemistry in 2021? जी हाँ, जो नोबेल प्राइज़ इन केमिस्ट्री मिला है 2021 में वो किन दो साइंटिस्ट को जो है वो दिया गया है? तो आपको बता दें जो बेंजामिन लिस्ट है और डेविड मैकमिल मैकमिलन है, इन दोनों को जो है ये अवार्ड मिला है इस साल। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन सी यानी बोथ सूटेबल। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है which three scientists have been awarded the Nobel Prize in physics in 2021? यानी जो नोबेल प्राइज फिजिक्स में दिया गया 2021 में वो किन तीन साइंटिस्ट को मिला? तो आपको बता दें जो सुकुरो मनाबे है उनको भी ये प्राइज़ मिला है, उसके साथ साथ क्लोस हेसलमैन भी मैन जो है उनको भी मिला है और जॉर्जियो पारिसी जो है इनको भी ये अवार्ड मिला है। तो ये तीनों को जो है इनको ये अवार्ड मिला है फिजिक्स में इस साल यानी नोबेल प्राइज़। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन डी यानी all of these. Next question है वो है which Indian organization has been honoured with the international honour Right Livelihood Award 2021? जी हाँ, इंडिया की किस ऑर्गेनाइजेशन को मिला है लाइट जो लाइवलीहुड अवार्ड 2021 है वो? तो आपको बता दिए इसका सही आंसर जो बनेगा वो बनेगा ऑप्शन डी यानी लाइफ। लाइफ का ये जो फुल फॉर्म है वो है legal initiative for forest and environment. तो इसको मिला है ये अवार्ड इस साल। नेक्स्ट क्वेश्चन है Who has been awarded the Nobel Prize for Medicine for the year 2021? जी हाँ, नोबेल प्राइज जो मेडिसाइन में मिला है वो किसको दिया गया 2021 में? और आपको बता दें जो डेविड जूलियस है और एर्डेम पेटापोटियन है, इन दोनों को जो है ये अवार्ड मिला है। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन सी यानी बोथ सूटेबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been honoured with the Yidan Prize 2021? जी हाँ, ये ये ईडन प्राइज जो है 2021 वो किसको मिला है? तो क्वेश्चन नंबर 52 का जो आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी doctor Rukmini Banerjee. Next question है who has been honoured with Business Excellence Award 2021? Business Excellence Award 2021 किसको दिया गया? तो इसका आंसर है option D Kapil Pathare. Next question है who has been honoured with the National Florence Nightingale Award 2020? जी हाँ, जो नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2020 की बात कर रहा है तो वो किसको मिला? तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी S V Saraswati. Next question है who has won the Global Goalkeeper Award 2021? Global Goalkeeper Award किसको मिला 2021 में? तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी फुमजिली लैम्बो एंकुका।
ऑप्शन सी है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian power station has been awarded the prestigious Blue Planet Prize 2021 by the International Hydro Power Association? India के किस पावर स्टेशन को अवार्ड दिया गया है ब्लू प्लेनेट प्राइज 2021, जो कि देता है इंटरनेशनल हाइड्रो पावर एसोसिएशन? तो इसका जो आंसर बनेगा वो है option A, Teesta five power station. ये है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the SDG progress award 2021? जी हाँ, जो एसडीजी यानी sustainable development goal progress award 2021 है वो किसको दिया गया? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी यानी शेख हसीना, जो कि बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with Ramakrishna Bajaj memorial global award 2021? जी हाँ, किस पर्सनालिटी को मिला है Ramakrishnan Krishna Bajaj memorial global award 2021? तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी गौतम अदानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which two beaches of India have been awarded the Blue Flag certificate on 21st September 2021? जी हाँ, इंडिया के दो कौन से वो बीच है जिनको मिला है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट जो कि दिया गया है उनको 21st सितंबर 2021 को? तो इसका जो आंसर है वो है जो कोवा कोवालम तमिलनाडु का बीच है और जो ईडन पुडुचेरी में है, इन दोनों को ये जो है सर्टिफिकेट मिली थी। तो इसका आंसर जो बनेगा वो है ऑप्शन डी यानी A and B suitable. Next है, which education board has been awarded the UNESCO literary literacy award? जी हाँ, किस एजुकेशन बोर्ड को दिया गया है यूनेस्को लिटरेसी अवार्ड? तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन डी यानी N I O S. N I O S की फुल फॉर्म है national institute of open schooling. Next question है, who has been honoured with the Swami Brahmanand award 2021? जी हाँ, स्वामी जो ब्रह्मानंद अवार्ड 2021 है वो किसको दिया गया? तो क्वेश्चन नंबर 61 का आंसर है option B Anand Kumar. Next question है, who will be honoured with the Florence Nightingale award 2021? जी हाँ, इससे पहले भी इस अवार्ड की बात हुई थी लेकिन वो 2020 की थी की बात थी, तो ये 2021 की है। तो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी भानुमति घी वाला। नेक्स्ट है, which three villages of India have been nominated by the United Nations World Tourism Organization for the best tourism village award? तो जो इंडिया के कौन से ऐसे तीन विलेजेस हैं जिनको United Nations World Tourism Organization ने दिया है बेस्ट टूरिज्म विलेज अवार्ड? तो आपको बता दें कोंगठोंग जो मेघालय का विलेज है, उसके साथ साथ लडपुर खास जो कि मध्य प्रदेश का विलेज है और पोचमपल्ली जो कि तेलंगाना का एक विलेज है, तो इन तीनों को ये अवार्ड जो है वो मिला है। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन डी यानी ऑल सुटेबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है which company has won the Association for Talent Development 2021 best award. जी हाँ, Association for Talent Development 2021 best award किस कंपनी को दिया गया? तो ये कंपनी की बात है, तो इसका आंसर जो है वो है ऑप्शन ए यानी पावर ग्रिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has won the Times Excellence Award 2021। जी हाँ, टाइम्स एक्सेलेंस अवार्ड 2021 किसने जीता? तो इसका आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी सबरना रॉय। नेक्स्ट क्वेश्चन है who will be honoured with the Shri Basava International Award. जी हाँ, जो श्री बसावा इंटरनेशनल अवार्ड है वो किसको दिया गया? तो क्वेश्चन नंबर 66 का आंसर है ऑप्शन सी श्री बसावा लिगा पटाडिवारू, यह है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which airport has got the title of world's best airport Skytrax World Airport Awards 2021। जी हाँ, वर्ल्ड के किस एयरपोर्ट को टाइटल दिया गया है world's best airport Skytrax World Airport Award 2021 किसको मिला है? तो इसका जो आंसर बनेगा वो बनेगा option A Hamad International Airport Qatar. Next है which company's Mangdechhu hydro electricity project has been award the Brunel medal. जी हाँ, किस कंट्री का एक हाइड्रो पावर इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट है जिसका नाम है मैंगडीचू हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, तो उसको मिला है ब्रूनल मेडल, तो वो किस कंट्री में है? तो इसका जो आंसर बनेगा वो बनेगा option B Bhutan. Next question है who won the title of Bharat Kesari wrestling Dangal 2021। जी हाँ, भारत केसरी रेसलिंग दंगल 2021 का टाइटल किसने जीता? तो इसका आंसर है option B Libhanshu Sharma. Next है who has won the title of Miss India USA 2021। जी हाँ, मिस इंडिया यूएसए 2021 का टाइटल किसने जीता? तो इसका आंसर बनेगा option B Vaidehi Dongre. Next question है who has won the title of best documentary at the Cannes Film Festival 2021। जी हाँ, बेस्ट डॉक्यूमेंट्री किसको मिली है जो कि कैन्स फिल्म फेस्टिवल 2021 हुआ था वहाँ पे? तो इसका आंसर है वो है option A Payal Kapadia. Next question है who has been honoured with the Commonwealth Points of Light Award 2021। किसको दिया गया है Commonwealth Points of Light Award 2021? तो इसका आंसर है option B Syed Usman Azhar Maqsoodi. Next है who has been honoured with the Humboldt Research Award 2021 for his outstanding contribution in the field of economics. जी हाँ, किस पर्सनालिटी को दिया गया है हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड 2021 और ये अवार्ड जो दिया गया है उनको, उनकी कंट्रीब्यूशन जो थी इकोनॉमिक्स के फील्ड में उसके लिए मिला है। तो इसका आंसर जो है वो है option A Kaushik Basu. Next है which Indian film has won the best short film award at the Frameline Festival 2021। जी हाँ, इंडिया की किस फिल्म ने जीता है बेस्ट शॉर्ट फिल्म का अवार्ड जो कि फ्रेम लाइन फेस्टिवल 2021 हुआ था उसमें? तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन डी शीर कोरमा, इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है which country has been awarded malaria free certificate by W H O. जी हाँ, दुनिया की किस कंट्री को अवार्ड दिया गया है मलेरिया फ्री सर्टिफिकेशन के साथ जो कि डब्ल्यू एच ओ देती है? तो मलेरिया फ्री कौन सी कंट्री है? तो इसका आंसर जो है 75 का वो है ऑप्शन ए चाइना। नेक्स्ट है who has been honoured with the Kuvempu Rashtriya Puraskar 2021। जी हाँ, कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 किसको दिया गया? तो इसका आंसर है option B Rajendra Kishori Panda. Next है which Indian has been honoured with Mongolia's highest civilian award the Order of Polar Star. जी हाँ, किस इंडिया को मिला है मंगोलिया का highest civilian award the Order of Polar Star? तो इसका जो आंसर है क्वेश्चन नंबर 77 का वो है option B R K Sabharwal. Next है which metro has been awarded the outstanding civil engineering achievement award 2021। जी हाँ, किस मेट्रो को मिला है award outstanding civil engineering achievement award 2021 का? तो इसका जो आंसर है वो है option B Delhi metro. Next है which Indian has been honoured with Japan prestigious Grand Fukuoka Prize 2021। जी हाँ, किस इंडिया को दिया गया है जापान का प्रेस्टिजियस एक अवार्ड फुकुओका प्राइज 2021? तो इसका जो आंसर है वो है option B P Sainath. Next है who has been honoured with the Spanish Princess of Asturias literature award 2021। जी हाँ, किसको दिया गया है Spanish Princess of Asturias literature award 2021? तो इसका जो सही आंसर है वो है option B Emmanuel Carrere. Next है who has been honoured with the scientists of the year award by DRDO. जी हाँ, किसको मिला है award scientists of the year award जो कि देता है डीआरडीओ? तो इसका जो सही आंसर बनेगा वो है option A Hemant Kumar. Next है who has received the 96th Madhya Pradesh Tansen award in 2021। जी हाँ, किसने जो रिसीव किया है 96वां मध्य प्रदेश का तानसेन अवार्ड जो 2021 में दिया गया था? तो इसका जो आंसर है वो है option B Pandit Satish Vyas. Next है who won the title of Miss Diva Miss Universe India 2021। किसने जीता है title Miss Diva Miss Universe India 2021 का टाइटल? तो इसका जो आंसर है क्वेश्चन नंबर 83 का वो है option A Harnaaz Sandhu.
नेक्स्ट है जो कि लास्ट क्वेश्चन होगा हमारा आज के इस लेक्चर का, वो है who has awarded the Abel Prize for the year 2021। जी हाँ, किसको मिला है Abel Prize for the year 2021 का? तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी जो लेस्लो लोवास लोवास है इनको और जो ए वी विगडरसन है इनको, इन दोनों को जो मिला है एबल प्राइज़ दो हज़ार ट्वेंटी, दो हज़ार इक्कीस में। तो इसका सही आंसर बनेगा ऑप्शन सी, यानी बहुत सूटेबल। तो इसी के साथ जो है हमने ऑनर्स एंड जो Awards है 2021 के ये सारे कंप्लीट किए हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, और आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you and take care.